पाँच राज्यों में चुनाव से पहले ही भाजपा ने नेताओं और पत्रकारों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। अपने सहयोगी जाँच एजेंसियों के माध्यम से भाजपा के विरोध में बोलने वाले लोगों पर जाँच एजेंसियाँ बिठाई जा रही हैं। पत्रकार या नेताओं को जबरदस्ती पकड़ा जा रहा है। अगर भाजपा के खिलाफ बोलोगे तो पकड़े जाओगे, लेकिन भाजपा में शामिल होते ही एकदम साफ सुथरे हो जाओगे। भाजपा राजनीति के साथ साथ वॉशिंग मशीन का भी काम कर रही है। मशीन में डालो और साफ होकर निकलो, फिर चाहे इनके सांसदों पर यौन शोषण के आरोप लगे या फिर भ्रष्टाचार के। हमारे प्रधानमंत्री जी अपने भाषणों में बड़े गर्व से कहते हैं कि भ्रष्टाचारी उनके बगल में नहीं बैठ सकते, लेकिन भूल जाते हैं कि उनकी पार्टी में शामिल बड़े-बड़े नेता भ्रष्टाचार के आरोपी हैं। भाजपा में शामिल हुए अजित पवार एकदम से भ्रष्टाचार मुक्त हो जाते हैं, जबकि खुद भाजपा ने उन पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए थे, लेकिन पार्टी में शामिल होते ही अजित पवार भ्रष्टाचार मुक्त हो जाते हैं। अब हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं जिसमें aamaadmiparty के सांसद Sanjay Singh भाजपा सरकार पर गंभीर आरोप लगा रहे हैं। वो क्या कुछ कह रहे हैं, सुनिए आप भी।
मेरे साथ बच्चों का खेल खेल रहे हैं। हाँ। मैं उनकी, मैं उनकी यातना का पैमाना चेक करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि प्रधानमंत्री अपनी यातना दें जितना दे सकते हैं। जितने बेईमान हैं, देश के लाखों करोड़ लूटने वाले सब मोदी के साथ हैं। जो ईमानदार हैं, जो उनके खिलाफ हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। मेरे साथ बच्चों।
तो देखा आपने, aamaadmiparty के सांसद Sanjay Singh सीधा भाजपा सरकार पर निशाना साध रहे हैं। वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भाजपा में जितने भी बेईमान लोग हैं, देश के लाखों करोड़ों रुपए लूटने वाले लोग हैं, वो मोदी के साथ हैं। जो ईमानदार हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। लगातार Sanjay Singh से जाँच एजेंसियों की पूछताछ के बाद भी वो बिना डरे बीजेपी पे आरोप लगाते रहे हैं, अपनी बातों को लोगों के सामने रख रहे हैं। जाँच एजेंसियों की पूछताछ के बाद ज्यादातर लोग मीडिया के सामने आने से या वो कुछ बोलने से बचते हैं, लेकिन Sanjay Singh पर शिकंजा कसने के बाद भी वो खामोश नहीं है, लगातार भाजपा पर निशाना साध रहे हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री के जिगरी यार और बिजनेसमैन अडानी पर धोखाधड़ी के आरोप लगते रहे हैं। कुछ समय पहले ही हिंडनबर्ग ने अडानी समूह पर बही खातों में धोखाधड़ी और शेयरों के भाव में गड़बड़ी के साथ विदेशी यूनिट्स के गलत इस्तेमाल का भी आरोप लगाया था, जिसके बाद अडानी को ट्रोल्स और लॉस का सामना करना पड़ा था। लेकिन इन सब के बावजूद भी भाजपा सरकार ने अडानी का साथ नहीं छोड़ा और शायद इसी वजह से उन पर अभी तक कोई कार्रवाई भी नहीं हुई। लेकिन दूसरी तरफ भाजपा सरकार aamaadmiparty के नेताओं, मंत्रियों पर खूब आरोप लगा रही है, फिर चाहे वो मनीष सिसोदिया हो या फिर गोपाल राय। खुद की पार्टी में बैठे भ्रष्टाचारी उन्हें नजर नहीं आते। Sanjay Singh ने भाजपा की तरफ से खुद पर लगे आरोपों का खंडन किया है और प्रधानमंत्री पर निशाना साधते हुए कहा है कि नरेंद्र मोदी अडानी के नौकर हैं।
नौकरों से हम नहीं डरते, यकीन नहीं हो रहा तो आप खुद ही सुन लीजिए ये वीडियो।
संजय जी देखिए, नरेंद्र मोदी अडानी के नौकर हैं और अडानी के नौकर से हम लोग डरते नहीं। जितना अत्याचार जुल्म करना है करें, कोई दिक्कत नहीं। पूरा झूठा आरोप है, बेबुनियाद आरोप है, दोनों झूठा बेबुनियाद आरोप है। हम लोग डरते नहीं, लड़ेंगे।
Sanjay Singh ने प्रधानमंत्री मोदी को अडानी का नौकर तक कह डाला। अब आप साफ-साफ सुन सकते हैं कि वो क्या कह रहे हैं। नरेंद्र मोदी अडानी के नौकर हैं, नौकरों से हम बात नहीं करते, जितना चाहे अत्याचार कर लो, हम डरेंगे नहीं। साथ ही उन्होंने खुद पर लगे आरोपों को भी गलत बताया है। इसी साल के अंत में होने वाले पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों की तारीख भी आ गई है। लेकिन सबसे मजेदार बात यह है कि गोदी मीडिया जो सरकार की वाहवाही करते हुए नहीं थकती, वही गोदी मीडिया भाजपा सरकार को हारते हुए दिखा रही है। ऐसे में अगर ये सर्वे सच हो जाता है तो मोदी सरकार के लिए 2024 का विधानसभा इलेक्शन जीतना मुश्किल हो सकता है। क्या इसी वजह से बीजेपी एक एक करके नेताओं पर शिकंजा कसवा रही है, या यूँ कहें कि उसे पार्टियों के गठबंधन से बना इंडिया गठबंधन से डर लग रहा है। इसी वजह से भाजपा विपक्ष के नेताओं पर जाँच एजेंसियाँ बैठा रही है। Sanjay Singh लगातार जाँच एजेंसियों के सवालों का सामना कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो भाजपा पर निशाना साधते हुए दावा करते हैं कि बीजेपी चुनाव हारने के डर से ये सब ड्रामे कर रही है, चुनाव हार रहे हैं इसलिए ये सब करवा रहे हैं। क्या वाकई मोदी सरकार को खुद पर उठती हुई उंगलियाँ पसंद नहीं है? जब भी वो उठती आवाजों को दबाने का काम कर रहे हैं ताकि कोई उसके खिलाफ ना बोल सके, लोग अपनी आवाज ना उठा सकें। लेकिन देश में आज भी वो नेता, वो पत्रकार जिंदा हैं जो सरकार के अत्याचारों से डरते नहीं हैं और सरकार से लगातार सवाल पूछते रहते हैं। खैर, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें जरूर बताएँ और बाकी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।